13 to 16 में आपके नहीं गेन महीं guess करना है, function आपको given है और यह x की values आपको given है, ठीक है, यह x की values हम put करेंगे तो y की comparatively values आएंगी, to put किया तो यह, this we are approaching to 1, हम 1 को left से भी approach करें और right से भी approach करें, तो देखें हम right से approach करें 1 को, we are approximately equals to 1, ठीक है, and now, ठीक है, this is 0, and this is 2, so हम 2 से, कौन के करफ आ रहे हैं, और अब हम left से approach करें, तो 0 से, कौन के करीब आ रहे हैं, यह approximately equals to 1 यहाँ पे हैं, और approximately equal to 1 यहाँ पे हैं, तो देखें, भाई की value क्या है, 0.333, 0.333, 0.333 is approximately equal to 1 over 3, क्याँ रहे हैं, 0.333, इसी तरह B में अगर आप देखें, जब 2 से हम towards 1 जाते हैं, जब इसकी तरफ आ रहे हैं, तो देखा हर पॉइंट की पर value को, यहाँ पे 6 है, यहाँ 66 होगी, यहाँ पे 4 हो गया, तो यह triple 6 हो गया, तो इसका मतलब जब 1 के जितने करीब जा रहे हैं, यह value बहुत बढ़ रही है, तो इसलिए 1 के बहुत करीब जाते हैं, बहुत बढ़ी value हो जाएगी, इसलिए positive infinite है, यहाँ पहला हम उनको left से अप्रोच कर रहे हैं, पहला हमने 0 के किया है, towards 1, going towards 1, लेकर यह भी values बढ़ र तो जितने हम उसको और करीब लेते आएंगे वहान के तो यह वेल्यू क्या रही है बड़ी वेल्यू आ रही है और नेगेटिव है तो उसका मुले रखी नेगेटिव इनकिनिटी को अप्रोच करेगी तो लाइट लाइट लेमिट इस वेगेट इनकिनिटी फॉर्टीन में भी यही चीज है आपके पास फॉंक्शन गिवन है आपने प्लस माइनस वेडिस पुट कर भी हमने अप्रोच करने है जीरो को जीरो का मैं लेफ्ट है भी अप्रोच करने है और राइट से भी गुट कर दे लेफ्ट छाउट रहें इस तरफ से हम राइट से जीरो के ने कोई वारे है तो यह दोनों तक करीवन यहाँ पर देख्या Mine वेलियु का है, 0 के करीब तरी वेलियू है, और लेफ रायट दोनों से क्या है, 0.5 टी को लें, तो, लिम्ट इस 0.5, which is half, और Part B में हैंसे का खागे, कि ये कुछ वेलियू इस गिवन है, ये आप वेलियू पूट कर दे, we are approaching zero from positive side अब zero को हम approach करें सिर्फ positive side से 0.25 पर वेल्य देखिए 0.90 पर 0.0 तो देखेंगे यह approximately कुश्टू अभी जिसकी वेल्य और इसमें एक और zero डालेंगे और बढ़ी हो जाएगी देखेंगे 20 से 2000 हो गया फिर 20,000 हो गया और बढ़ती जाएगी पॉसिटिव है तो इसमें फ्रस्ट इंफिनिटी के तरफ जाएगी इसे तरह जब हम zero को मैनिस negative side से अप्रोच करते कि लेफ्ट साइड से तो वेल्य बढ़ रही है गें 7 से मैनिस 19 हो गया फिर एक और zero लगाया तो 19,99 हो गया 3,0 लगाया तो 20,000 हो गया बट इसमें अप्रोच कराएगा तो इसमें हम और करीब होते जाएगी ये वेल्य और बढ़ती जाएगी means negative infinity 15 में भी अगें आपने zero को अप्रोच करना है press minus से this would be our answer which is 3 और हमने minus 1 को अप्रोच करना है minus 1,0 तो ये हमारे पास है minus 1 minus 1 के इस तरफ zero है और इस तरफ यह है वो तो ये इन्होंने minus 1.5 लिखा रहा है तो अब ये minus 2 है तो यहां पर minus 1.5 तो देके minus 1.5 फिर minus 1 फिर 1 फिर इस इस तरफ आ रहे है right side से जो अप्रोच करना है तो ये value आ रही है और जब 1 को अप्रोच कर रहे है left side से, 0 से इस तरफ से जब अप्रोच कर रहे है तो 0 ये फिर ये फिर ये ये value आ रहे है अब ये value और ये value same नहीं है left और right 1 को minus 1 को अप्रोच करते हैं left और right दोन अप्रोच करते हैं अब अगेन हमने मिनस 1 को अप्रोच करना है, from left and from right again, left से यह, right से यह, यह left से, यह right से दोनों में 1 है, इसी तरह हमने 0 को अप्रोच करना है left और right से, तो वह values हमने put की, यह हमने left से किया तो यह आ रही है, और जिए right से अप्रोच किया तो यह आ रही है, तो दोनों सेम है, that's why the limit is 2.5 means 5 over 2.